नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप, अगर आपने गलत TDS Challan भर दिया है तो कैसे आप उसको ठीक कर सकते हैं, उसको करेक्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन तरीके से आपको बताऊंगा कि कैसे आप उसको सही कर सकते हैं अगर आपने TDS Challan में गलती कर दी है तो। सबसे पहले आपको लॉगिन पे आना पड़ेगा, इनकम टैक्स की साइट पे आ जाना, ठीक है। उसके बाद लॉगिन पे आना और लॉगिन पे आके आपको यहाँ पे करना क्या होगा, टैन नंबर का यूज़ करके लॉगिन करना होगा, ठीक है। पैन नंबर नहीं, टैन नंबर, जिसके थ्रू टीडीएस की रिटर्न फाइल करते हैं। टैन नंबर में यूज़र आईडी और जो पासवर्ड क्रिएट किया है वो डाल के आपको लॉगिन करना होगा। चलिए मैं कर लेता हूँ लॉगिन। सो दोस्तों, ये मैंने कर लिया है पोर्टल पे लॉगिन। चलिए आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन रिक्वेस्ट डालेंगे TDS Challan की करेक्शन के लिए। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, लॉगिन करने के बाद आपको e filing पे जाना है, ई पी पे जाना है। ई पी पे जाने के बाद सबसे पहले आपको वो चालान निकालना होगा जो आपने चालान पे किया होगा। अभी सभी टीडीएस के चालान इस e filing portal से जमा होते हैं। पहले आप जमा करते थे एन एस डी एल टेन की Website से, अब सभी जो टीडीएस के चालान है वो इनकम टैक्स पोर्टल से जमा होता है। तो यहीं पे आपको जो जो चालान पे करोगे आपको दिख जाएगा कि आपने कौन कौन सा चालान पे किया, उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। पेमेंट हिस्ट्री में जाओगे, देख सकते हैं बहुत सारे चालान हमने पे किए हैं टीडीएस का। इसमें से मैं आपको चालान बताता हूँ करेक्शन कैसे करेंगे। इसमें से ये पहला वाला जो चालान है आठ हज़ार दो सौ अंठानवे का, इस चालान की करेक्शन बताऊँगा कैसे करनी होगी, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, इस चालान को डाउनलोड करेंगे, एक्शन पे जाके क्लिक करेंगे और यहाँ से जो चालान की पीडीएफ फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। ये देखो दोस्तों, अब ये जो चालान पे हुआ है वो वन नाइन्टी फोर जे के अंदर हुआ है, वन नाइन्टी फोर जे में हुआ है और ये है इसका अमाउंट और बी आर एस कोड वगैरह, ये सारी डिटेल है चालान की, ठीक है। तो करना क्या होगा, सबसे पहले तो चालान डाउनलोड कर लेना, उसके बाद करना क्या होगा, आपको traces की साइट पे आनी होगी, ठीक है। देखो ये है traces की साइट, traces की साइट पे आके लॉगिन कर लेना, यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल के। लॉगिन करने के बाद आपको स्टेटमेंट एंड पेमेंट पे जाना है। यहाँ पे देखो ऑप्शन आता है रिक्वेस्ट फॉर ओल्टास चालान करेक्शन, ठीक है, इस पर क्लिक करोगे। सेशन आउट हो गया है, बहुत टाइम से पहले मैंने लॉगिन किया हुआ है, बहुत देर से लॉगिन कर रखा था इधर, तो जो टाइम है वो आउट हो गया। चलिए फिर से मैं लॉगिन कर लेता हूँ यहाँ। ये दोस्तों मैंने कर लिया लॉगिन। अभी किस पे जाना होगा, स्टेटमेंट एंड पेमेंट पे जाएंगे। देखो रिक्वेस्ट फॉर ओल्टास चालान करेक्शन, इस पे जाएंगे। सो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ बताता है कि जो भी आपने चालान पे किया है TDS Challan, उसका आप यहाँ पे करेक्शन कर सकते हो। उल्टास चालान देखो क्या पहले हम जमा करते थे एन एस डी एल की साइट से, तो वो उल्टास चालान के थ्रू करेक्शन कराता था, लेकिन अभी जितने भी चालान जमा करते हैं वो e filing portal पे जमा करते हैं। तो डिपार्टमेंट ने डिपार्टमेंट को यहाँ पे चेंज करना चाहिए, e filing portal का आना चाहिए, इनकम टैक्स पोर्टल पे जो चलान जमा किया उसका करेक्शन आना चाहिए। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे आप e filing portal से जो आपने चलान जमा कराया है उसकी करेक्शन कर सकते हो, एन एस डी एल की पोर्टल से कराया है तो वो भी कर सकते हो, दोनों ही कर सकते हो। ठीक है, अभी प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद देखो बोलता है कि क्या क्या आप चेंज कर सकते हो। आप financial year, major head, minor head और सेक्शन कोड को चेंज कर सकते हो। अगर टेन नंबर में मिस्टेक कर दी है, पेन नंबर में मिस्टेक कर दी है, तो इसका ऑप्शन यहाँ पे अभी फ़िलहाल नहीं है। इसके लिए आपको इनकम टैक्स ऑफिस जाना होगा। टेन या पेन का करेक्शन भी जल्द ही traces की साइट पे आपको देखने को मिलेगा, अभी इसके लिए कोई अपडेट नहीं है। फाइनेंशियल ईयर मतलब असेसमेंट ईयर में गलती कर दी है तो चेंज कर लोगे, सेक्शन कोड में गलती कर दी है उसमें कर लोगे, कंपनी डिडक्टी या नॉन कंपनी डिडक्टी कर दी है उसमें भी चेंज कर लोगे। ठीक है, तो ये पांच स्टेप फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले प्रोसीड पे क्लिक करोगे और यहाँ पे चलान की डिटेल भरनी होगी। चलान की डिटेल में क्या क्या डिटेल जाएगी, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले बी आर एस कोड, तो बी आर एस कोड हमारा ये है, इसको कॉपी करेंगे, बी आर एस कोड डाल दिया। फिर उसके बाद date of deposit, date of deposit है उनतीस जुलाई तेईस, तो यहाँ से डेट हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा और ये उनतीस जुलाई तेईस ले लिया। यहाँ पे चलान का सीरियल नंबर आएगा, चलान का सीरियल नंबर ये है, कॉपी किया, यहाँ पेस्ट कर दिया, सॉरी यहाँ करना होगा पेस्ट। उसके बाद अमाउंट है चलान का eight nine eight two nine eight, eight two nine eight ये डाल दिया हमने। अभी गो पे क्लिक करेंगे। सो दोस्तों देख सकते हो ये चलान आ गया। अभी यहाँ पे क्या क्या चेंज कर सकते हो, फाइनेंशियल ईयर चेंज करना है तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे कौन से फाइनेंशियल ईयर का जमा कराना है। मान के चलिए अपने फाइनेंशियल ईयर में गलती कर दी है तो यहाँ से फाइनेंशियल ईयर ठीक कर सकते हो। सेक्शन कोड में गलती कर दी है, नाइन्टी फोर जे में करा दिया, नाइन्टी फोर सी का था, नाइन्टी फोर आई का था या किसी और सेक्शन का था तो वो कर सकते हो। मेजर हेड है, कंपनी डिडक्टी है या नॉन कंपनी डिडक्टी है उसके हिसाब से कर सकते हो। माइनर हेड रेगुलर असेसमेंट का है या नॉर्मल टी डी जमा करा रहे हो उसके लिए कर सकते हो। बस इसमें से सेलेक्ट करके जो भी ऑप्शन आप करना चाहते हो सेलेक्ट, वो सेलेक्ट करके आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना होता है। सबमिट पे क्लिक करके आपकी रिक्वेस्ट डल जाती है। एक बात का और ध्यान रखना, यहाँ पे करेक्शन TDS Challan का तुरंत नहीं होता। जैसे ही आपने टीडीएस जमा कराया, आप सोचोगे मैं तुरंत इसको करेक्ट कर लूँ तो तुरंत नहीं होगा, क्योंकि traces की साइट पे चलान को आने में टाइम लगता है, कम से कम पंद्रह दिन का टाइम लगता है। पंद्रह दिन बाद ही आप traces की पोर्टल पे आप चलान को ठीक कर सकते हो। उससे पहले करना चाहोगे तो नहीं होगा। अगर TDS Challan में मिस्टेक कर दी है तो कम से कम इसे ठीक करने के लिए पंद्रह दिन का टाइम आपको लेना पड़ेगा। पंद्रह दिन के बाद पंद्रह दिन के बाद आप ट्राई करोगे तो आपका ये चलान करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह दिन से पहले करोगे तो चलान जनरली traces की साइट पे आता नहीं है, उसे आने में टाइम लगता है।
आप चाहो तो बीच बीच में चेक कर सकते हो, अगर आ जाए तो आप यहाँ पे रिक्वेस्ट डाल सकते हो। रिक्वेस्ट डालने के चौबीस घंटे के अंदर, चौबीस से बहत्तर घंटे के अंदर आपका यहाँ पे चलान करेक्ट हो जाता है, सही हो जाता है। ठीक है। सो दोस्तों, जैसे ही आप रिक्वेस्ट सबमिट कर देंगे आपको यहाँ पे एक रिक्वेस्ट नंबर मिलेगा। उस रिक्वेस्ट नंबर को ले जाके आपको करना क्या है, सिंपल है, go to track request, correction request पे जाएंगे और यहाँ पे व्यू ऑल पे जाएंगे और जो भी आपने रिक्वेस्ट दिया होगा, देखो उसका स्टेटस ऐसे आपको दिखेगा। यहाँ पे स्टेटस दिख जाएगा कि क्या है, जैसे इन प्रोसेस लिखा हुआ है मतलब प्रोसेस में है, असेसिंग ऑफिसर इसको देखेगा फिर उसके बाद इसको अप्रूव करेगा। तो जैसे ही अप्रूव हो जाएगा उसमें उसके में उस केस में आपका अवेलेबल नज़र आएगा या फिर कुछ रिजेक्शन करना होगा तो रिजेक्ट लिखा आएगा। अवेलेबल का मतलब हो गया कि ऑफिसर ने आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लिया है। इन प्रोग्रेस का मतलब हो गया कि अभी वो अंडर प्रोसेसिंग है। सो दोस्तों, ऐसे आपको TDS Challan करेक्ट करना है, Online TDS challan करेक्ट कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।